काई टाप आली नाम है दीपिका मूवी वेबसाइट में काम करती है रिव्यूज लिखती है उसके वोकिंग आउस अलग हैं मेरे वोकिंग आउस अलग हैं एक्सक्यूज में सॉरी मुझे उसे देखने का मौका बस सुभह मिलता है लिफ्ट के अंदर और कहीं नहीं शाप नौ बच कर दस मिनिट अगर मिस कर दिया तो पूरा दिन नहीं देख पाऊंगा मैं उसे देख रहा हूँ ये उसे पता है पहले उसने मुझे जान बूच कर अवाइड किया लिफ्ट में भीड कम होते होते सेवन्थ फ्लोर आते आते हम सिर्फ दो लोग रह जाते हैं सोब कोई चारा नहीं उसे मुझे तेख नहीं बढ़ता और एक दिन मैंने हिम्मत करके पूछ लिया किन आइटेक यू और फॉर कप अव कॉफी प्रियर सियार क्या बुली वो नाम नहीं बताया इंट्रड्यूस नहीं किया सीधे मुद्धे पर आ गए अब सिर्फ दो सेकिंड बचे हैं आपका सेवन फ्लोर आ जाएगो और मेरा इट्थ वेस्ट करने के लिए टाइम कहा है कॉफी पीने के लिए हां बुली सो सवाल गलत है सही तरीके से पूछे तो चलेंगे सवाल सही तरीके से पूछे मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा उसे या तो हां बोलना चाहिए या ना बोलना चाहिए ठीक है मैं आता हूँ ऐसा ना हो कहीं लिफ्ट चली जाए ठीक है बाई अब जाए अब जाए अब जाए आए अब जाए आए इसा नहीं पूछना था रहा बल्कि मुझे पूछना चाहिए था विल यू तेक में आउट पूछना था अभी भी गलत है आपका कुश्चित रुकिये लगता है आप एक्वल राइट चेंपियन है के आए टेक यू और विल यू तेक में आउट दोनों ये गलत है केन वी गो आइट फोर कप अफ कॉफी सौर्य कोई क्लू तो दीजिये तुझे पीछे भगा रही है आप मुझे पीछे भगा रही है किसी तरह से पुछों आप आएंगी नहीं मैंने जाने के लिए मना नहीं किया है आप सही तरीके से पुछें, जरूर चलूंगी सवाल गलत है सवाल को सही तरीके से पुछें, जरूर चलूंगी बेवकूफ कहीं का बोल यार, मैंने ढून लिया कल वो आएगी, कॉफी पीने के लिए बहुत सिंपल आंसर था यार बेवजा ज्यादा सोच सोच के मैंने दिमाग खराब कर दिया इतना टाइम भी काड़ा हम दोनों चाई पीने चले क्या चलो चलते हैं, आई हेट कॉफी मेरा नाम एलील है पता है मुझे, सिविल इंजिनियर एर्थ फ्लोर में जो कंस्ट्रक्शन कंपनी है उसमें वर्क करते हो अडियोर में रहते हो, स्मोक नहीं करते हो नहीं ड्रिंक करते हो, ले रहे आजा कि में उसे बहुत पसंद करते हो वोट तुमने तो मतलब मेरा पुरा बायोड़ेटा बता दिया मेरे पापा की सारी सेविंग्स इस प्रोजेक में मैंने इन्वेस्ट की है मेरी सेविंग्स भी मिला कर दो फ्लोर का मैं फ्लैट बना रहा हम, टोटल सिक्स यूनिट्स प्रीमियम अपार्टमेंट्स, सारे के सारे टू बी एच के अगर यह प्रोजेक्ट सक्सेस्फुल हो गया ना तो मेरा काम बन जाएगा सक्सेस होगा सक्सेस होगा लव यू पापा की मौत हो गई माँ अपने हजबन के साथ दुबई में है सेकेंड मैरेज उनको देखे आठ साल हो गए वो अपने बच्चों के साथ बहुत खुश है तुम्हारी रूमेट नहीं है? नहीं, उन लोगों का देशिफ्ट है कभी सोचा नहीं था इंजिनियर से प्यार करूंगी मैं कोई राइटर या कोई फिल्मेकर इन में सही कोई होगा मेरा जीवन साथ ही ऐसा सोचा था क्यों? इंजिनियर से क्या प्राब्लम है? बोरिंग बोरिंग मैच्स, प्लान, कॉंक्रीट, कंस्ड्रक्शन मैजिक नहीं चाहिए क्या लाइफ में मैजिक हाँ यह फोटो कैलकता में खिछवाई थी ना? हाँ नहीं, हावडा ब्रिज को देखा है ना तुमने? वो बहुत इंजिनियर मार्वल है, ऐसा बोलने वाली हो क्या? नहीं, इसे बहुत इजिली पहन कर चले जाते हैं लेकिन इसके पीछे कितने इंजिनियर काम करते हैं? सीरिसली, हावडा ब्रिज को कैसे बनाया सेम इंजिनियरिंग कॉंसेट स्ट्राप्लस में भी है जरा सोच कर देखो, उतना बड़ा ब्रिज और यह दोनों एक ही डिजाइन कितनी बड़ी बात है ना? सच कह रहा हूं? कैट का प्रिंसिपल रुको, मेरी बात तो सुनो, देखो पिलर भी नहीं है और इतना वेट भी जहेल सकता है यह मैजिक नहीं है क्या? बताओ न, ऐसा काम सिर्फ इंजिनियर लोग ही कर सकते हैं समझ गई न? बंडन क्या खा? यह मेरी रूममेट की है, पांगल हो क्या, दो मुझे, दो, छोड़ो दो मुझे तुकार खाने वाले से मिला क्या है? दोखा दे दिया, एक लाग रुपया हाथ में देंगे तब वो एटियो मशीन डेटी करके देगा हर बार का नाटक है, कितना पैसा वो मेरे हाथों से ले चुका है, जानता है न? सब कुछ भूल गया है वो, पैसा लेगा तभी वो काम करेगा उसकी तो मैं उसको मारेगा तो भी वो पैसा ही मांगेगा चाहे चाहिए क्या? यह चल बाग एक लाग रुपए होगा तभी हम अगला स्टेब ले सकते हैं, उससे पहले नहीं ले सकते तुझे पता न चले इसलिए मैंने छे लाग रुपए छुपा कर रखे थे, उसे भी तू जुवे में हार चुका है अभी कितना है अपने पास? एक दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस पैर में भी दस है अरे जा ना, चाय पिनने को पैसे नहीं हो, मुझसे पूछ रहा है, अरे पानी भी नहीं इसमें हाई यह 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 ऐसे हस को रही है कौन है यह? सही नाम लेकर बुला रही है वो आंटी बोल रही थी कि कल आप आने वाले थे आंटी? हाँ, वो कह रही थी कि मुझे आंटी कहकर मत बुलाया करो, मा कहकर बुलाया करो, थोड़े दिनों में आदर डाल लोंगी माँ की बात कर रही है लेकिन तेरी माँ तो मर चुकी है न कोलकाथा में सुना है बहुत बारिश हो रही है न्यूस में बता रहे थे मैं लगातार तीन दिन से मंदर में पूझा कर रही हूं कि आप जब भी फ्लाइट चलाओ तो बारिश नहीं होनी चाहिए कि फ्लाइट चलाता है कि बंगाली सीख रही हूं मैं मेरेज होने के बाद आपके साथ कोलकाता जाने से पहले मैं सीख लूँगी मुझे यकीन है तेरी बंगाली सीखने से पहले तुझे छोड़ चुका होगा वwestल, मैंने क्या किया है अच्यली आँट के treatment के लिए मैं cash निकालने के लिए आई थी मेरी बैंक यहीं सामने ही है treatment के लिए डेढ़ लाग मांगे थे पर मेरे अकाउंट में सिर्फ एक ही लाग है यह cash मैं आपको दे दू या आँटी के आने का वेट करूं भाई आने जाने वाले सभी लोग मार रहा है क्यों मार रहा है मुझे बिल्कुल नहीं पता मेरा टाइम तो पुरा ही चल रहा है इस चांस को जाने मत दे दबोच ले अब आगे क्या बात करूं मैं समझ नहीं पा रही हूं लगता है आंटी आ गई है मैसेज किया है उन्होंने पास में ही वो मेरा इंतिजार कर रही है आप चलोगे क्या तू आगे जा अपना आता है अब चल तेरी माँ से मिलकर आते हैं अन्टी कविन तेरी माँ मैं से यहां मिलोंगी मैंने कभी नहीं सोचा था माने भी नहीं सोचा होगा एह ना बिलकुल आंटी नहीं रंदो रंदो तुम निकलो मैं आ गया हो ना मां का ट्रीट्मिंट में कर लूंगा कोई बात नहीं सेलफोन की दुकान में काम करती है शेहर आटो में ट्रावल करते हुए पहचान हुई उसके घरवाले उसके लड़का ढूंड रहे थे तो मैंने का मैं भी लड़के के लिए लड़की ढूंड रहे हूं मेरा बिटा कलकता में पालेट आफिसर है मुझे ऑपरचुनिटी मिल अब तक तुने अपना नंबर नहीं बदला हर महीने तो तू बदलता रहता है आंटी की तब्यत खराब है यह मैंने पापा को बताया था तो आप वो मिलना चाहते हैं उनसे नहीं आइस यू में रखना पड़ा है यह बगवान नहीं डरने की बात नहीं है डिस्चार्ज कर इस लड़की ने अपन को क्रॉंस किया ना तो मैं तेरे को छोड़ेगा नहीं हेलो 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 लगता है कट गया भाईया जरा गाड़ी दोखना मौलत पूरी होने में दो दिन बाकी है ना भाईया पिछले चार दिन में क्या उखाड लिया जब चार दिन में कुछ ने कर पाया तो दो दिन में क्या कर लेगा रे होल कविन मुरली की तरह है मेरे गोडाउन में है सुबहे तक मेरा पेमेंट क्लियर हो जाना चाहिए पार्ट पेमेंट नहीं लूँगा एक दिन का टाइम देता हूं तुझे उसके बाद इसके टुकड़े करके पारसल कर दूँगा तुझे अपन को और जिन पैसा चाहिए क्या यार तुझे पिछले हफ्ते मांगना चाहिए था दो महीने से बिजनस नहीं चल रहा है यार तु अन्ना से पूछ कर देखना शिकेरिटी में क्या रखेगा मुझे हफ्ता भर लगेगा यार दास के मामले में फस गया है ना अब तुझ कुझे कोई भी पैसा नहीं देगा है कि क्या हुआ खाना ऐसे क्यों रखा हुआ है अगर मैं कुछ बताओं तो पापा को तो नहीं बताओगी ना हां बोलो कि आंटी है ना कविन की मां वह कविन की मां नहीं है सच में वह फोर्ट्वेंटी है उसने जो कुछ भी हमें बताया वो सब जूट है उन्होंने धोका दिया हमें यह तु क्या बोल रही है ट्रीटमेंट के लिए पैसा मागा था ना अगर वो ले लिया होता तो पानी में चला जाता तो पुलिस के पास चले फिर कविन ने पैसे तो नहीं लिये ना अगर ले तो वो भी बुरा आदमी था मेरी नजर में तो वो अच्छा इंसान है कि इस हक्त कौन हो सकता है कि वो मां अच्छानक सीरियस हो गई है कि तुरंट सर्जरी करना पड़ेगा ऐसा डॉक्टर ने आप उनको बूला मेरा सारा फंड एफडी बॉंड सब डाल रखा है अच्छानक विड्रो नहीं कर सकता अगर तुम्हारे पास कुछ पैसे हैं तो साथ दिन के लिए दे दो फिर वापस कर दूँगा क्या हुआ कुछ नहीं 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 बैटा रोते नहीं है रोते नहीं है नहीं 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 रूपते थैंक्स जाहो तो एक बार तुम अपने बाबा से बात कर लो उनकी नाइट शिफ्ट है वो यहां नहीं है यह मेरा खुद का पैसा है मैंने अपने दहेच के लिए रखा था तुम लेके जा सकते हो कल सुबह फोन करता हूं कविन मेरा नाम तुम जानते हो क्या तुम में भी जून अभ मैं निकलताओं अरे या तुभ ऑच्वोड का निकलता हूं अरे या थुझ पाटी को चाहा जाना एक कल सुबह रजिस्ट्रिशिशन और अभिस जाना है आए लाइं दैसे हो इसलिशन करनाय रेख्वाय तुम एक्ट करना है ओक्या आए ते करी मु कर दोड़ा एक प्रहें है झाल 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 झाल